स्क्रीन पर एक जगह देख रहे हैं आप, ये है इराक में अमेरिका का दूसरा सबसे बड़ा बेस और इस बेस पर 15 रॉकेटों की बारिश हुई है। जानेंगे क्या हुआ है और क्यों इसे काफ़ी बड़ा हमला माना जा रहा है, किसने किया है ये सब कुछ। और इस बार लाल सागर में दो देशों के नाम जारी किए गए हैं हूती विद्रोहियों द्वारा। लिस्ट में दो देशों का नाम जारी किया गया है कि सिर्फ वही बच पाएंगे। कौन से हैं वो दो देश और क्या चाइना ने सचमुच लाल सागर में जंग में उतरने का मन बनाया है? और इन सब के बीच में यूएई बुरी तरीके से भड़का है और यूएई का भड़कना भारत के लिए सबसे ज़्यादा फायदेमंद है। इजिप्ट और यूएई इन्होंने लाल सागर में पूरा का पूरा खेल ही पलट दिया है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। CIS news network के इस एपिसोड में कई ऐसी चीज़ें जानने को मिलेंगी जो एकदम नई है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर एक मैप देख रहे हैं आप। इस मैप में इराक और इराक का वो बेस जिसे अमेरिका इस्तेमाल करता है, और ये जो बेस है ये बेस नज़दीक जाने पर कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा। थोड़ा और नज़दीक जाने के बाद आपको ये दिखेगा यहाँ पर कुछ कैंप जैसे बने हुए हैं और ये पूरा इलाका जहाँ पर अमेरिका की आर्मी और अमेरिका के सहयोगियों की आर्मी रहती है। एयरबेस को अगर तस्वीरों में देखेंगे तो ये एयरबेस कुछ इस तरीके का दिखता है, जहां लगभग अमेरिका के हर तरह के हथियार वगैरह भी देखने को मिलेंगे। आधुनिक हथियार, हेलीकॉप्टर्स, ये सब कुछ आपको यहाँ देखने को मिलेगा। पर क्या हुआ है ना, रविवार को अचानक से अमेरिका के सेंट्रल कमांड ने एक मैसेज डाला और सेंट्रल कमांड के इस मैसेज के बाद लोग सकते में आ गए। स्क्रीन पर यूएस सेंट्रल कमांड का ये मैसेज देख सकते हैं और इसमें कहा गया कि 20 जनवरी को शाम साढ़े छः बजे बगदाद के टाइम के अनुसार अल असद एयरबेस पर 15 मिसाइलें दागी गई। हालांकि हमारे जो एयर डिफेंस सिस्टम थे उस एयर डिफेंस सिस्टम ने करीब करीब 13 मिसाइलों को मारकर गिरा दिया, पर फिर भी दो मिसाइलें आकर गिर ही गई। और इन दो मिसाइलों में कहा जा रहा है कि कुछ संख्या में अमेरिकी सैनिक भी घायल हुए हैं। अब कितनी की संख्या में ये नहीं बताया गया है, स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। और इराकी लोग जो थे वो भी इसमें घायल हुए हैं। पर यह हमला किसकी तरफ से किया गया, एकदम से गजब की बात है कि बगल के प्रांत से ही किया गया है और कहा जा रहा है कि ये हमला जो हुआ है, इस हमले के पीछे ईरान का हाथ है। दरअसल इराक में अभी क्या सीन है ना, हर एक जगह पर एक एक बेस बन गया है, सब एक दूसरे के ऊपर हमला करते हैं, मतलब एक प्ले ग्राउंड बन गया है। इस प्ले ग्राउंड में एक तरफ अमेरिकी सेना का कैंप है, एक तरफ हूती विद्रोहियों का कैंप है और कुछ कुछ इसी तरीके से विद्रोहियों का ग्रुप बन गया है और ये हमले एक दूसरे के ऊपर होते रहते हैं। अब मामला सिर्फ ये नहीं है कि अमेरिका के ऊपर हमला हुआ है, एक दिन पहले सीरिया में भी इजराइल का कुछ ऐसा ही हमला हुआ है जिसमें कथित तौर पर ईरान के कमांडर मारे गए। हमने आपको कल ही बताया था इस खबर को। तो यहाँ अभी ये सारा खेल चल रहा है। अब केंद्र में क्या है, असल में क्या हो रहा है जो इराक पे हमला होने लगा, सीरिया पे हमला होने लगा और ईरान कभी पाकिस्तान पे हमला कर रहा है, असल में क्या हुआ है तो आपको बता दें, असल मुद्दा यहाँ पर लाल सागर है। इस लाल सागर की वजह से सारे झमेले खड़े हो रहे हैं। लाल सागर में जैसे ही अमेरिका ने एक्शन लेना शुरू कर दिया है और हूती विद्रोहियों के ठिकानों पर हमला करना शुरू कर दिया है, इस हमले में हूती विद्रोहियों को यमन में नष्ट करना शुरू कर दिया है, तो अलग-अलग जगह भी हमले होने शुरू हो गए हैं ताकि ध्यान बटे। अमेरिका के तरफ से भी अलग-अलग हमले हो रहे हैं सीरिया में, इराक में, तो वहीं ईरान की तरफ से भी कथित तौर पर सीरिया में, इराक में, पाकिस्तान में हमले हो रहे हैं। असल जड़ क्या है? असल जड़ है लाल सागर, और लाल सागर से बहुत ज़्यादा समस्या भी खड़ी हो रही है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, लाल सागर में नवंबर महीने से ही करीब ये जहाज़ों पर हमले का सिलसिला जारी है। इस हमले से धीरे-धीरे क्या हो रहा है ना, फूड शिपमेंट ये बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रही है और फूड शिपमेंट के प्रभावित होने का मतलब है कि दुनिया भर में भूखमरी के आसार फैल जाएंगे। अब इसी बीच चाइना के लिए भी समस्या खड़ी हो गई। चाइना के लिए क्या समस्या खड़ी हो गई, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। चाइना के लिए समस्या ये खड़ी हो गई कि चाइना कई सारा माल यूरोप भेजता है, यूरोप से इसका व्यापार बंद बंद नहीं हुआ है, तो यूरोप जो माल जाता है, यूरोप के कंपनियों ने कहना शुरू कर दिया कि देखो भैया, माल लाल सागर से मत भेजो, लाल सागर से बड़ा खतरा है, और लाल सागर से ना भेजो तो यहाँ जो कॉस्ट था, जो खर्चा था वो बढ़ रहा है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कटिंग, जो खर्च एक कंटेनर पर तीन हजार लगते थे वो अब सात हजार लगने लगे। चाइना के लिए मुश्किल खड़ी हो गई। चाइना ने एक स्टेटमेंट जारी कर दिया, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। और चाइना ने इस स्टेटमेंट में क्या कहा कि लाल सागर में जो ये हमले हो रहे हैं ये हमले रोके जाने चाहिए। अब इस स्टेटमेंट का असर क्या होता है वो देखिए। असर ये होता है कि हूती विद्रोहियों द्वारा एक ऐलान किया जाता है और इस ऐलान को देखेंगे आप तो चौंक जाएंगे। इस ऐलान में कहा जाता है कि हम दो देशों को छोड़ रहे हैं, इन दो देशों के ऊपर हम हमला नहीं करेंगे। अब दो देश कौन-कौन से हैं एक देश है रूस और दूसरा है चाइना। मतलब ये दोनों देश तो बच गए, बाकियों का क्या होगा? स्क्रीन पर देखिए, यूएई भी बौखलाया। क्यों बौखलाया यूएई? यूएई इसलिए बौखलाया क्योंकि एमएससी ने कहा कि भैया तीन बड़े बड़ी यात्राएं करनी थी, तीनों की तीनों हमने कैंसिल कर दी है, क्योंकि इस लाल सागर में जो तूफान है ये खत्म नहीं हो रहा है। और यूएई को गुस्सा आया, यूएई ने भी कहा कि ये जो कुछ भी हो रहा है गलत हो रहा है, ये अच्छा नहीं है। और आपको बता दें, अब आपको लग रहा होगा कि रूस और चाइना जीत गए, यहाँ पर तो भारत हार गया, यूएई हार गया। तो आपको बता दूं, जियोपॉलिटिक्स इतना आसान नहीं है। स्क्रीन पर एक मैप देखिए, ये मैप शुरुआत है आईमेक कॉरिडोर की। इजिप्ट से लेकर सऊदी अरबिया, यूएई, इस रास्ते से बहुत तेजी से कथित तौर पर शुरू हो गया है कॉरिडोर निर्माण का काम। लाल सागर को बाईपास करते हुए रास्ते ही रास्ते, भूमि के रास्ते से ही यूएई तक पहुंचेगा। और ये पहला भाग है। एक बार जैसे ये हो गया, फिर समझ लीजिए कि आईमेक कॉरिडोर भारत तक जुड़ गया। कहीं ना कहीं ये सब कुछ अपने आप तैयार हो रहा है और हूती विद्रोहियों के इन हमलों के बाद बहुत तेजी से काम शुरू हो रहा है। कैसे? स्क्रीन पर इस आर्टिकल को देख सकते हैं आप। इजराइल का लॉजिस्टिक स्टार्टअप ये शुरू कर रहा है। तो वहीं एक दूसरी खबर देखिए, इजिप्ट इस चीज में मदद कर रहा है। जबकि मजे की बात यह है कि स्वेज कैनाल से इजिप्ट को अच्छा खासा फायदा होता है और ये स्वेज कैनाल इस वक्त खतरे में है, तो यहाँ पर आईमेक कॉरिडोर को मदद मिल रही है। और जितना ज़्यादा यूएई नाराज होगा उतना ही जल्दी ये आईमेक कॉरिडोर बनेगा, ये भी साफ है। भारत भी अपने नुकसान से बच पाएगा। स्क्रीन पर देखिए किस तरीके से जिंदल स्टील को दिक्कत हो रही है, किस तरीके से भारत ने भी लाल सागर मैटर पे अपना कंसर्न जाहिर करा है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं नए वीडियो में नई खबर के साथ।